स्वागत है आपका इंश्योर Civil Services पर। मेरा नाम है Saurabh Yadav और आज के लेक्चर में हम लोग अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम जो भी है उसके बारे में अध्ययन करेंगे। आपको ऑलरेडी पाँच लेक्चर दिए जा चुके हैं करंट अफेयर के, घटना सार का पोस्टमार्टम किया जा चुका है, पाँच लेक्चर आपको मिल चुके हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो जाकर आप देख लीजिए। और अगर आपने अभी तक उत्तर प्रदेश स्पेशल का लेक्चर नहीं देखा तो वो भी वीडियोस में जाकर देख सकते हैं। संपूर्ण भारत का भूगोल आपने नहीं देखा तो वो भी आप जाकर देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको बता दें कि Priyanshu Dubey official Telegram channel पर और सौरभ ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर करंट अफेयर के क्विज कराए जा रहे हैं, specially for R O A R O exam. आप जाकर वहां पर क्विज में पार्टिसिपेट करिए। रेगुलर वहां पर कम से कम 20 से 25 क्वेश्चन दिए जा रहे हैं और लोग पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं, और आप भी वहां पर जाकर क्विज सॉल्व करिए और आपको बहुत फ़ायदा होगा आपके एग्ज़ाम में। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम का सार, जो 1 जनवरी से 15 नवंबर तक जो भी कुछ है घटनासार में दिया गया है वहाँ से उठाया गया है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला है, एक समिट हुई है COP twenty six convention of parties जलवायु सम्मेलन 2021 हुआ है। कहाँ पर? United Kingdom, United Kingdom UK में हुआ है, यूके में हुआ है, यूके में हुआ है, ब्रिटेन में हुआ है। ठीक है, याद रखिएगा। 31 अक्टूबर से 12 नवंबर 2021 तक आयोजित था कॉप 26। संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन की मेजबानी यूके के द्वारा की गई। यह इस वर्ष पक्षकारों के 26वें सम्मेलन कॉप 26 का आयोजन ग्लासगो के स्कॉटिश इवेंट कैंपस में किया गया। सम्मेलन की अध्यक्षता भारतीय मूल के ब्रिटिश कैबिनेट मंत्री आलोक शर्मा ने की। किसने किया है? ब्रिटिश कैबिनेट मंत्री आलोक शर्मा ने किया है, जो भारतीय मूल के हैं, याद रखिएगा। ग्लासगो समझौता एक हुआ। ग्लासगो समझौता के कुछ मुख्य बिंदु हैं, वो क्या हैं? पृथ्वी को बचाने के लिए 200 देशों की भागीदारी वाली संयुक्त राष्ट्र की 26वीं कॉन्फ्रेंस में भारत ने आखिरी समय में समझौते में ऊर्जा उत्पादन में कोयले का उपयोग रोकने के मुद्दे पर आपत्ति जताई। इसके बावजूद इसके बाद समझौते में शामिल रोकने के शब्द को घटाने में परिवर्तित किया गया। रोकने के शब्द को घटाने में, रो, रोकना मतलब स्टॉप को रिड्यूस में परिवर्तित किया गया। ठीक है, चीन व ईरान ने इस पर भारत का साथ दिया। हालांकि यूरोपीय संघ व अमेरिका सहित कई देश और संयुक्त राष्ट्र अध्यक्ष इससे खुश तो नहीं थे, लेकिन उन्हें भारत के तर्कों से सहमत होना पड़ा। याद रखिएगा, अगर आप uppsc मेंस देने वाले हैं तो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है जलवायु सम्मेलन जो हुए हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक आध क्वेश्चन वहाँ से बन जाएंगे। ये सब पॉइंट्स आप रखेंगे तो बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा। चलिए आगे देखते हैं। सभी देश जीवाश्म ईंधन के उपयोग में कमी लाने पर सहमत हो गए। सभी देश जीवाश्म ईंधन के उपयोग में कमी लाने पर सहमत हुए। समझौते में शामिल देश अगले साल कार्बन कटौती पर भी सहमत हो गए ताकि ग्लोबल वार्मिंग को 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित रखा जा सके। कॉप 26 सम्मेलन के दौरान 2022 में कॉप 27 संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन की मेजबानी मिस्र को देने का निर्णय लिया गया। याद रखिएगा, कॉप 26 सम्मेलन के दौरान ही 26 हुआ है यूके में, और फिर तो ट्वेंटी सेवन होगा मिस्र में, ट्वेंटी एट जो होगा वो यूएई में होगा, यूएई में। याद रखिएगा, यहाँ पर क्वेश्चन बनेंगे तो आप लोग बताइएगा COP twenty five, COP twenty five कहाँ पर हुआ है। हो सकता है समीक्षा अधिकारी में सुमेलित करने के लिए क्वेश्चन पूछे जा सकें। कॉप ट्वेंटी फाइव कहाँ पर हुआ था वो भी पूछा जा सकता है। बाकी ये तीन आपको ज्ञात हैं कि कॉप ट्वेंटी सिक्स यूके में हुआ है, कॉप ट्वेंटी सेवन मिस्र में होगा, कॉप ट्वेंटी एट कहाँ होगा, यूएई में, ठीक है। संबोधन में दुनिया को 1.5 डिग्री सेल्सियस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए पंचामृत रणनीति का प्रस्ताव भारत ने रखा है, जो इस प्रकार है। भारत वर्ष 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन नेट जीरो कार्बन इमिशन प्राप्त कर लेगा। याद रखिएगा कब तक, 2070 तक। और दूसरा पॉइंट है, वर्ष 2023-30 तक भारत यह सुनिश्चित करेगा कि उसकी 50% ऊर्जा आवश्यकताएं अच्छे ऊर्जा स्रोतों से पूरी की जाएगी। नंबर तीन है, भारत अब से लेकर 2030 तक के कुल प्रोजेक्टेड कार्बन इमिशन में एक बिलियन टन की कमी करेगा। भारत अपने सकल घरेलू उत्पाद की प्रति इकाई उत्सर्जन तीव्रता को 45% से कम करेगा। भारत अपने 2030 तक 500 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा उत्पन्न करने हेतु सिस्टम भी स्थापित करेगा, जो कि हमारे वर्तमान लक्ष्य से 50 गीगावाट की वृद्धि होगी। कितना है वर्तमान लक्ष्य? 450 गीगावाट। तो ये सब जो महत्वपूर्ण पॉइंट्स है आपके क्वेश्चन में, पेपर में आ सकता है। साथ ही साथ अगर आप मेंस दे रहे हैं तो ये सब पॉइंट्स आपसे सीधे सीधे पूछे जा सकते हैं या आप इन सब पॉइंट्स का यूज कर सकते हैं किसी और आंसर में। नेट जीरो क्या है? नेट जीरो लक्ष्य घोषित करने वाले राष्ट्र वर्ष 2019 में न्यूजीलैंड सरकार द्वारा जीरो कार्बन एमिशन पारित किया गया और इसके तहत देश को वर्ष 2050 तक जीरो कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य हासिल करने हेतु प्रतिबद्ध किया गया। बाकी और देशों का यहाँ पर दिया हुआ है, ब्रिटेन, अमेरिका, यूरोपीय संघ, चीन। चीन का याद रखिए 2060 तक नेट जीरो के लक्ष्य को प्राप्त करने की घोषणा की है। किसने? चाइना ने 2060 तक। भारत ने 2070 तक का टारगेट रखा है। नेट जीरो क्या है? uppsc प्री के एग्जाम में यहीं से एक क्वेश्चन स्टेटमेंट में पूछा गया पूछा गया था uppsc 2021 प्री के एग्जाम में। नेट जीरो क्या है? जिसे कार्बन तटस्थता, कार्बन न्यूट्रलिटी भी कहा जाता है। नेट जीरो का मतलब यह नहीं है कि कोई देश अपने सकल सकल उत्सर्जन को शून्य तक ले जाएगा। उसका मतलब यह नहीं है, कार्बन न्यूट्रलिटी का नेट जीरो का मतलब यह नहीं है कि कोई देश अपने सकल उत्सर्जन को शून्य तक ले ले जाएगा, बल्कि नेट जीरो एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें किसी देश के उत्सर्जन को वायुमंडल से ग्रीन हाउस गैसों के अवशोषण तथा निराकरण के द्वारा क्षतिपूरित किया जाता है। ठीक है, उत्सर्जन का अवशोषण करने में वृद्धि करने हेतु अधिक संख्या में कार्बन सिंक जैसे कि जंगल तैयार किए जा सकते हैं, जबकि वायुमंडल से गैसों का निराकरण करने तथा निष्कासित करने के लिए कार्बन कैप्चर और भंडारण जैसी अत्याधुनिक तकनीकों की आवश्यकता होती है। याद रखिएगा नेट जीरो क्या है, यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे, जरूर बनेंगे। जी ट्वेंटी देशों का सोलहवां शिखर सम्मेलन हुआ है। जी ट्वेंटी देशों का सोलहवां शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ है? रोम इटली में, रोम इटली में, रोम इटली में। फाओ का हेडक्वार्टर भी रोम इटली में है। और रोम, रोम जो है इटली का रोम किस नदी के किनारे है? टाइबर नदी के किनारे है, टाइबर, टाइबर नदी के किनारे। तो जी ट्वेंटी का सोलहवां शिखर सम्मेलन, सोलहवां शिखर सम्मेलन, सोलहवां याद रखिएगा।
इटली के रोम में हुआ है। इटली के प्रधानमंत्री मारियो ड्रैगी की अध्यक्षता में हुआ है और रोम घोषणा पत्र, रोम घोषणा को अपनाने के साथ हुआ। रोम घोषणा क्या है? रोम घोषणा अभी देखेंगे। और इसका मोटो क्या था? People planet and prosperity, people planet and prosperity. और यहाँ पर कुछ चीज़ें की गई हैं कि modi जी ने, भारत के प्रधानमंत्री जी ने अपने संबोधन में कुछ वहाँ पर कहा है कि वर्ष 2022 में विश्व के लिए 5 अरब वैक्सीन खुराक से अधिक उत्पादन की है, इसलिए आवश्यक है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन भारतीय वैक्सीन को शीघ्र मान्यता दे और डब्ल्यू एच ओ ने वर्तमान समय में, डब्ल्यू एच ओ ने वर्तमान समय में मान्यता दे भी दी है। सम्मेलन में modi ने कहा कि कोरोना वैक्सीन महामारी से लड़ने के लिए हमने एक पृथ्वी एक स्वास्थ्य, वन अर्थ वन हेल्थ का विजन विश्व के सामने रखा है, जो भविष्य में किसी भी संकट से निपटने के लिए ये विश्व की बड़ी ताकत बन सकता है। भारत को फार्मेसी ऑफ the world के रूप में प्रस्तुत करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि हमने डेढ़ सौ से अधिक देशों को इस संकट की घड़ी में दवा की आपूर्ति की है। ठीक है, ये सब चीज़ें हैं। पीपल प्लेनेट एंड प्रॉस्पेरिटी याद रखिएगा। रोम घोषणा संबंधित है जी ट्वेंटी से, ये भी याद रखिएगा। कहाँ पर हुआ है? रोम इटली में हुआ है। कौन सा सम्मेलन है? सोलहवां है। मारिया ड्रैगी इटली के प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में हुआ है। अब सोलहवां शिखर सम्मेलन है तो सत्रहवां शिखर सम्मेलन कहाँ होगा? सत्रहवां शिखर सम्मेलन जी ट्वेंटी का 2022 में इंडोनेशिया में होगा, अठारहवां 2023 में भारत में तथा उन्नीसवां 2024 में ब्राजील में आयोजित किया जाएगा। याद रखिएगा, सुमेलित करने के लिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है। याद रखिएगा, सोलहवां रोम में हुआ है, सत्रहवां 2022 में इंडोनेशिया में होगा, अठारहवां भारत में होगा, अठारहवां भारत में होगा 2023 में, 2024 में ब्राजील में होगा। ट्रिक बना के याद कर लीजिएगा। ठीक है, वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल भारत के जी ट्वेंटी शेरपा या सरकार के मुखिया के निजी प्रतिनिधि थे। वाणिज्य मंत्री कौन? पीयूष गोयल भारत के जी ट्वेंटी शेरपा या सरकार के मुखिया के निजी प्रतिनिधि थे। ठीक है, यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं। सम्मेलन सम्मेलन के समापन पर जारी अंतिम दस्तावेज ने जी ट्वेंटी सदस्य राष्ट्र के नेताओं ने निम्नलिखित के लिए प्रतिबद्धता व्यक्त की है। किसके लिए प्रतिबद्धता व्यक्त की है? जलवायु परिवर्तन का मुकाबला करने के लिए अब 2025 तक हर साल 100 बिलियन डॉलर प्रदान करना। कौन करेगा 100 बिलियन डॉलर? जी ट्वेंटी देश। 2021 के अंत तक सभी नए कोयला संयंत्रों के लिए अंतर्राष्ट्रीय वित्त पोषण समाप्त करने के लिए सहमति, लेकिन संयंत्र बंद करने की समय सीमा तय नहीं है। ग्लोबल वार्मिंग को पूर्व औद्योगिक स्तरों से 1.5 डिग्री सेल्सियस ऊपर सीमित करने के लिए कार्रवाई करें। जी ट्वेंटी दो हज़ार तीस तक जैव विविधता ह्रास को रोकने और क्षतिपूर्ति कार्रवाई को मजबूत करने की को प्रतिबद्ध है और कोविड नाइन्टीन टीकों के लिए आपातकालीन आपातकालीन उपयोग प्राधिकरण पर डब्ल्यू एच ओ को मजबूत करना, ये सब यहाँ पर जो कि प्रतिबद्धता व्यक्त की गई है। आगे है छठवां, जी ट्वेंटी की इस बैठक में बहुराष्ट्रीय कंपनियों के लाभ पर न्यूनतम पंद्रह प्रतिशत का टैक्स लगाने पर सदस्यों, सदस्य देशों में व्यापक सहमति बनी। याद रखिएगा, बहुराष्ट्रीय कंपनियों के लाभ पर न्यूनतम 15 प्रतिशत टैक्स लगाने पर सदस्य देशों में व्यापक सहमति बनी है, जिसे एक बड़ी उपलब्धि माना जा रहा है। इस कर के प्रयोग में आने के बाद बहुराष्ट्रीय कंपनियों के लिए कम कर वाले देशों से बच निकलने के रास्ते बंद होंगे। ये चीज़ें याद रखिएगा। आपके लिए क्वेश्चन है, बताइएगा minimum alternative tax MAT Bharat में कितना प्रतिशत है? मैट भारत में कितना प्रतिशत है? और एक लाइन में बताइएगा आखिर ये है क्या। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है आसियान का अड़तीसवां और उनतालीसवां शिखर सम्मेलन। आसियान का अड़तीसवां उनतालीसवां शिखर सम्मेलन कहाँ पर हुआ है? ये हुआ ब्रुनेई के दारुसलाम में। ब्रुनेई के दारुसलाम में। अगर आपने जियोग्राफी का लेक्चर देखा होगा, अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्कशन वगैरह में जाकर देखिएगा। ब्रुनेई के बारे में कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, कमेंट में जाकर देख सकते हैं, तो वहाँ पर बहुत से लोगों ने आंसर दिया है ब्रुनेई के दारुसलाम में। तो चलिए बता भी दीजिएगा ब्रुनेई की राजधानी क्या है, कमेंट ज़रूर करिएगा। ठीक है, ब्रुनेई के दारुसलाम में हुआ अड़तीसवां और उनतालीसवां संयुक्त अधिवेशन एक साथ हुआ है। एशियन का, एशियन आसियान बोलते हैं, association of South East Asian Nations. एक क्वेश्चन आपके लिए और है, आप लोग कमेंट करेंगे कि आसियान में कितने देश हैं और कौन-कौन से देश हैं। आसियान में कितने देश हैं और कौन-कौन से देश हैं, कमेंट जरूर करिएगा। सम्मेलन की अध्यक्षता ब्रुनेई के सुल्तान हाजी हसन अल बोलकिया ने किया और इसकी थीम थी we care we prepare we prosper, we care we prepare we prosper. ठीक है, आसियान शिखर सम्मेलन के साथ ही अठारहवां Bharat ASEAN India ASEAN summit भी हुआ और सोलहवां ईस्ट एशिया समिट भी हुआ। सब याद रखिएगा कि कहाँ पे हुआ है, ब्रुनेई में हुआ है। वर्ष 2022 में बाईस में आप भा, आसियान भारत संबंध साझेदारी के 30 वर्ष पूरे करेगा। आसियान भारत संबंध साझेदारी के 30 वर्ष पूरे करेगा और इसे आसियान भारत मैत्री वर्ष, आसियान इंडिया फ्रेंडशिप वर्ष के रूप में मनाया जाएगा, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। One sun one world one grid पहल की शुरुआत। One sun one world one grid पहल की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र modi और उनके समकक्ष बोरिस जॉनसन ने संयुक्त रूप से ग्लासगो में, वहीं पर ग्लासगो में कॉप 26 क्लाइमेट मीट में 2 नवंबर 2021 को one sun one world one grid, one sun one world one grid, ठीक है, इसको लॉन्च किया उन लोगों ने, पहल की शुरुआत की। कौन कौन? प्रधानमंत्री नरेंद्र modi और बोरिस जॉनसन ब्रिटिश समकक्ष। Okay, one sun one world one grid के पीछे का विजन है the sun never set, the sun never set. क्या सूर्य कभी अस्त होता है? कभी नहीं। ठीक है, तो याद रखिएगा। और यह योजना अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए का भी लक्ष्य, आईएसए का भी लाभ उठाएगी। और यहाँ पर इसरो जल्द ही, प्रधानमंत्री modi जी ने कहा कि इसरो जल्द ही दुनिया को एक कैलकुलेटर प्रदान करेगी जो किसी भी क्षेत्र की सौर ऊर्जा क्षमता को माप सकता है, किसी भी क्षेत्र की सौर ऊर्जा क्षमता को माप सकता है। जल्द ही इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जल्द ही इसका वो करेगा। तो आपके लिए एक क्वेश्चन है, आप लोग बताइएगा पुलिकट झील, पुलिकट झील किन दो राज्यों के बीच में है? पुलिकट झील किन दो राज्यों के बीच में है और कितना कितना परसेंट दोनों राज्यों के बीच में है? ठीक है, वैक्स को चुना गया ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी का word of the year 2021। Award wax को, वी ए एक्स को चुना गया है ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2021। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ब्रिटेन में गांधी की स्मृति में पाँच पाउंड का सिक्का जारी हुआ है। ब्रिटेन में गांधी जी, महात्मा गांधी जी, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी की स्मृति में पाँच पाउंड का सिक्का जारी हुआ है। ब्रिटेन में 4 नवंबर 2021 को वित्त मंत्री ऋषि सुनक ने भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी के जीवन और विरासत को रेखांकित करने के लिए पाँच पाउंड का एक विशेष स्मारक सिक्का जारी किया। सोने और चांदी सहित कई मानकों में उपलब्ध विशेष संग्राहक सिक्का हीना ग्लोवर द्वारा डिजाइन किया गया है। किसके द्वारा डिजाइन किया गया? हीना ग्लोवर द्वारा। याद रखिएगा, हीना ग्लोवर द्वारा डिजाइन किया गया है। और इसमें गांधी के सबसे प्रसिद्ध उद्धरणों में से एक, मेरा जीवन ही मेरा संदेश है, मेरा जीवन ही मेरा संदेश के साथ साथ भारत के राष्ट्रीय पुष्प कमल की छवि उकेरी गई है। याद रखिएगा। Priyanshu Dubey official, Saurabh official Telegram channel पर क्विज वहाँ पर पूछे जा रहे हैं और एग्जाम में आपके चार से पाँच दिन बचे हैं, पाँच से छः दिन बचे हैं, फिर भी लोगों के क्विज में इतना गलत आंसर आ रहा है। कोई कोई आंसर ऐसे आ रहे हैं कि जिसमें बीस परसेंट, तीस परसेंट लोग सही मार रहे हैं, बाकी लोग गलत मार रहे हैं। अगर ये स्थिति अगर आज भी है आपकी, अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आप खुद के साथ बहुत नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। अपनी पढ़ाई के प्रति ऑनेस्ट रहिए, समझ रहे हैं, ईमानदार बनिए। हमारे एक मतलब हमारे भाई ही हैं, वो आई आर टी एस हैं, अपने बारे में तो वैसे नहीं बताते हम, आई आर टी एस हैं, उनका बस एक ही एक चीज़ बताते हैं कि be honest to your preparation, be honest to your preparation. अपनी पढ़ाई के प्रति, अपनी तैयारी के प्रति ईमानदार रहिए, ईमानदार रहिए। खुद को धोखा मत दीजिए कि हमने एक पेज पढ़ा और आगे बढ़ गए और अपने मन में अपने को खुश करने के लिए बोल दे रहे हैं या फिर अपने संतुष्टि के लिए कह रहे हैं कि अरे हमारा कंप्लीट हो गया, हमने कर लिया है। ऐसा मत करिए, नहीं तो पछताना पड़ेगा। पाँच दिसंबर को जब शाम को घर पर आएंगे और पेपर चेक करेंगे या फिर आंसर की जब आएगी, जब मिलाएंगे आप, उसके बाद आपको पता चलेगा कि इस प्रकार से करने से क्या होता है। ठीक है, चलिए, Mozambique forest carbon partnership facility से भुगतान पाने वाला पहला देश। Mozambique, Mozambique, Mozambique forest carbon partnership facility से भुगतान पाने वाला पहला देश। ठीक है, तो कौन सा देश है? मोजाम्बिक। आप लोग कमेंट करिएगा मोजाम्बिक की राजधानी क्या है, मोजाम्बिक की राजधानी क्या है, कमेंट करिएगा। और मोजाम्बिक और मडागास्कर के बीच में कौन सी जल संधि है, कौन सा चैनल है, जरूर कमेंट करिएगा। अफ्रीकी देश मोजाम्बिक विश्व का पहला देश बना है जिसने अक्टूबर 2021 में फॉरेस्ट कार्बन पार्टनरशिप फैसिलिटी से उत्सर्जन कटौती इमिशन रिडक्शन पेमेंट एग्रीमेंट करने के लिए भुगतान प्राप्त किया है, भुगतान प्राप्त किया है। याद रखिएगा, वर्ल्ड बैंक ने भुगतान किया है कितना, 6.4 मिलियन डॉलर। इसके बारे में थोड़ा सा आप लोग पढ़ लीजिएगा जरूर। याद रखिए, अभी के लिए मोजाम्बिक देश को फॉरेस्ट कार्बन पार्टनरशिप फैसिलिटी से भुगतान पाने वाला पहला देश बना है। भारत, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया की संयुक्त पहल है आयरिस। क्या है IRIS? IRIS, I R I S.
भारत, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया की पहल है। Infrastructure for resilient island state, infrastructure for resilient island state क्या है? आयरिस मंच का उद्देश्य एक ऐसा बुनियादी ढांचा तैयार करना जो आपदाओं का सामना कर सके और द्वीप, द्वीप राष्ट्रों में आर्थिक नुकसान को कम कर सके। ऐसा मंच तो इस मंच का उद्देश्य है कि ऐसा बुनियादी ढांचा तैयार करना है जो आपदाओं का सामना कर सके और द्वीप राष्ट्रों में आर्थिक नुकसान को कम कर सके। आयरिस पहल को ऑस्ट्रेलिया, भारत और यूके से 10 मिलियन डॉलर की शुरुआती फंडिंग के साथ लॉन्च किया गया है। ओके, आगे बढ़ते हैं। चलिए, पाकिस्तान के साथ तुर्की, माली और जॉर्डन भी एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में शामिल हो गए। F A T F, F A T F की ग्रे लिस्ट में शामिल हो गए हैं कौन? फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स में ग्रे लिस्ट में आ गए हैं कौन? पाकिस्तान के साथ तुर्की, माली और जॉर्डन। पाकिस्तान, तुर्की, माली और जॉर्डन, चारों में से पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा है जो एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में नहीं है। एफ ए टी एफ के बारे में थोड़ा सा आप लोग पढ़ लीजिएगा, ज़रूर पढ़िएगा। इस साल जून में हुई बैठक में एफ ए टी एफ ने मनी लॉन्ड्रिंग, जिससे आतंक का वित्त पोषक किया गया, की जांच करने में विफल रहने के कारण के लिए पाकिस्तान को अपनी ग्रे लिस्ट पर बरकरार रखा है। पाकिस्तान को बरकरार रखा है। साथ ही साथ पाकिस्तान के दोस्त तुर्की, माली और जॉर्डन को भी ग्रे लिस्ट में रख दिया गया। W H O global T B report, W H O global T B report, W H O की ग्लोबल टीबी रिपोर्ट आई है जिसमें कहा गया है, यहाँ पर कोविड नाइन्टीन को बताया गया कि रिपोर्ट में कोविड नाइन्टीन के प्रभाव का प्रकाश डाला गया, प्रभाव पर प्रकाश डाला गया जिसके कारण तपेदिक टीबी उन्मूलन की प्रगति में भारी उलटफेर देखने को मिला है। रिपोर्ट में भारत को टीबी उन्मूलन में उन्मूलन में सबसे अधिक प्रभावित देश के रूप में भी उल्लेख किया गया है। उन्मूलन का विलोम क्या होता है? रोपण। उन्मूलन, उन्मूलन का विलोम होता है रोपण, ठीक है। तो रिपोर्ट में भारत को टीबी उन्मूलन में सबसे अधिक प्रभावित देश के रूप में भी उल्लेख किया गया है, जहां 2020 में नए टीबी मामलों का पता लगाने में भारी प्रभाव पड़ा है। कोविड नाइन्टीन की वजह से लोग कोरोना में बिजी थे और लोग जो है कि टीबी का पता नहीं लगा पाए, टीबी का टेस्ट वगैरह नहीं कराए। रिपोर्ट के अनुसार क्षय रोग से सबसे अधिक 15 लाख मौतें 2020 में हुई, इसकी एक तिहाई यानी 5 लाख मौतें भारत में हुई है। 15 लाख पूरे विश्व में से 5 लाख मौतें मौत जो हुई है टीबी से भारत में हुई है, ठीक है। वर्ष 2019 और बीच के 20 के बीच टीबी के नए मामलों की दर्ज संख्या में गिरावट मुख्यतः इन देशों में देखी गई। भारत में 41% गिरावट, इंडोनेशिया में 14%, फिलीपींस में 12% और चीन में 8%। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। श्रीलंका ने नैनो भारत से नैनो नाइट्रोजन तरल उर्वरक की पहली खेप प्राप्त की। किसने प्राप्त की है? श्रीलंका ने नैनो तरल नाइट्रोजन नैनो नाइट्रोजन तरल उर्वरक की पहली खेप प्राप्त की है। यह उर्वरक श्रीलंका को मक्का और धान की खेती में मदद करेगा। याद रखिएगा, श्रीलंका को भारत ने नैनो तरल liquid urea liquid urea liquid आगे लास्ट स्लाइड में है, लिक्विड यूरिया के बारे में बताएंगे। अभी के लिए याद रखिए, श्रीलंका ने भारत से नैनो नाइट्रोजन तरल उर्वरक की पहली खेप प्राप्त की है।
इक्वाडोर ने अपराध की लहर पर आपातकाल की घोषणा की। इक्वाडोर के राष्ट्रपति गुएलेर्मो लासो ने हिंसक ड्रग अपराधों में वृद्धि के कारण दक्षिण अफ्रीका देश में 60 दिनों के आपातकाल की घोषणा 20 अक्टूबर को की है। राष्ट्रपति लासो ने मादक पदार्थों की तस्करी और खपत को हत्यारों, घरेलू चोरी, वाहनों और सामानों की चोरी तथा तस्करी में वृद्धि के पीछे मुख्य कारण के रूप में इंगित किया है। याद रखिए, इक्वाडोर ने इक्वेडोर ने, इक्वाडोर इक्वाडोर की राजधानी क्या है? कमेंट जरूर करिएगा। Fifty eighth renewable energy country attract attractiveness index, fifty eighth renewable energy renewable energy country attractiveness index जारी हुआ है। कौन जारी किया है? Consultancy firm Ernst and Young द्वारा 13 अक्टूबर 2021 को फिफ्टी एट्थवां रिन्यूएबल एनर्जी अट्रैक्टिवनेस इंडेक्स 2021 जारी किया गया है। इस इंडेक्स में जहां अमेरिका और चीन क्रमशः पहले और दूसरे स्थान पर है, वहीं भारत तीसरा स्थान बनाए रखने में सफल रहा है। इस सूचकांक में दुनिया के 40 देशों को रखा गया है, जिसमें से पहले पे अमेरिका है, चीन दूसरे पे, भारत तीसरे नंबर पे है। रैंकिंग से रिलेटेड लेक्चर आपको दिया जा चुका है, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए। पाँच तारीख अब दूर नहीं है, पाँच दिसंबर को समीक्षा अधिकारी का पेपर है, या फिर आप और भी कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं, आपका और भी कोई एग्ज़ाम है तो उसके लिए भी आप लोग देख लीजिए। आपको पढ़ना हो, आपको समझना हो, देख लीजिए। और ठीक है, देख लेंगे तो आपके क्वेश्चन सही होंगे, नहीं देखेंगे तो फिर जिम्मेदार आप होंगे। वैश्विक कोविड सम्मेलन, वैश्विक कोविड सम्मेलन 22 सितंबर 2021 को वैश्विक कोविड 19 शिखर सम्मेलन अमेरिका की अध्यक्षता में वर्चुअली संपन्न हुआ। किसकी अध्यक्षता में हुआ? अमेरिका की, यूएसए की अध्यक्षता में वर्चुअली संपन्न हुआ, वर्चुअली संपन्न हुआ। ठीक है, ये उसका मुख्य विषय था, ending the pandemic and building back better health security to prepare for the next. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। संघाई सहयोग संगठन, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। संघाई सहयोग संगठन XCO, S C O, Shanghai cooperation organisation XCO का इक्कीसवां शिखर सम्मेलन हुआ है 2021 में, इक्कीसवां हुआ है एससीओ का। और एससीओ 2021 में अपनी स्थापना की बीसवीं वर्षगांठ मना रहा है, बीसवीं वर्षगांठ मना रहा है। सम्मेलन में भारत का नेतृत्व प्रधानमंत्री modi ने किया, जिन्होंने वीडियो लिंक के माध्यम से बैठक में हिस्सा लिया। और दुशांबे में भारत का प्रतिनिधित्व विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किया, एस जयशंकर ने किया विदेश मंत्री ने दुशांबे, दुशांबे। तो सम्मेलन 21 सम्मेलन एससीओ का कहाँ हुआ? 21 ताजिकिस्तान की राजधानी दुशांबे में हुआ, ताजिकिस्तान की राजधानी दुशांबे में हुआ, ताजिकिस्तान की राजधानी दुशांबे में हुआ है। याद रखिएगा 21 सम्मेलन ताजिकिस्तान की राजधानी दुशांबे में हुआ है। और आपके लिए क्वेश्चन है कि आप लोग बताएंगे एससीओ में, एससीओ में जो आठ देश अभी पहले थे, आठ देश थे, आठ प्लस वन हो गया, प्लस वन एक और देश जो जुड़ा है वो नौवां देश हो गया है ईरान। एससीओ में नाइन्थ देश हो गया, नौ देश अब हो गए, वो ईरान हो गया। आठ जो, जो, जो आठ जो देश पहले से थे, भारत और पाकिस्तान तो हैं ही, भारत प्लस पाकिस्तान तो हैं ही, तो आठ और जो देश, मतलब आठों देशों के बारे में बताइएगा, भारत पाकिस्तान तो आपको पता चल ही गया, तो आठ देश जो हैं उसके बारे में आप लोग कमेंट करिएगा और बताइएगा कि एससीओ की स्थापना किस वर्ष में हुई थी उसके बारे में लिखिएगा, कमेंट जरूर करिएगा, एक लाइन में लिखिएगा भी क्यों ये किस, किस प्रकार का सम्मेलन है, किस प्रकार का संगठन है। तो राजधानी दुशांबे में इक्कीसवां दुशांबे, ताजिकिस्तान की राजधानी दुशांबे में इक्कीसवीं शिखर बैठक हुई और यह शिखर बैठक ताजिकिस्तान के राष्ट्रपति एमोमली रहमान की अध्यक्षता में हुई। यह हाइब्रिड प्रारूप में आयोजित पहला एससीओ शिखर सम्मेलन और चौथा शिखर सम्मेलन था जिसमें भारत और पाकिस्तान ने एससीओ के पूर्ण सदस्य के रूप में हिस्सा लिया। तो ये भी बताइएगा कि भारत और पाकिस्तान किस वर्ष एससीओ में ज्वाइन हुए। चलिए आगे बढ़ते हैं। हिंद हिंद प्रशांत शेर हिंद प्रशांत क्षेत्र के लिए अमेरिका, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया का नया संगठन AUKUS, AUKUS A U K U S, A से ऑस्ट्रेलिया, यूके से यूएस, यूके से यूनाइटेड किंगडम और यूएस से यूएसए, AUKUS, AUKUS A U K U S, याद रखिएगा। संयुक्त राज्य अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया ने भारत प्रशांत क्षेत्र के लिए एक नई त्रिपक्षीय सुरक्षा साझेदारी आकस की नई साझेदारी की घोषणा की है। याद रखिएगा तीन देश हैं आकस ग्रुप में। आकस की पहली बड़ी पहल के तहत अमेरिका और ब्रिटेन की मदद से ऑस्ट्रेलिया परमाणु ऊर्जा से चलने वाली पनडुब्बियों का एक बेड़ा बनाएगा, जिसका उद्देश्य हिंद प्रशांत क्षेत्र में स्थिरता को बढ़ावा देना है। लेकिन ये जब, ये जब सम्मेलन हो गया, ये इस प्रकार का संगठन बन गया, तो आकस पर फ्रांस का विरोध, विरोध आने लगा। क्यों विरोध होने लगा? फ्रांस ने क्यों विरोध करने लगा? फ्रांस क्यों विरोध करने लगा? इसके चलते फ्रांस का ऑस्ट्रेलिया से अरबों डॉलर का पनडुब्बी करार टूटा है, क्योंकि उसे अब एटमी ऊर्जा पनडुब्बी तकनीकी अमेरिका से मिल रही है। याद रखिएगा A U K U S, AUKUS, AUKUS group को याद रखिएगा। एक है Quad group, Q U A D, Quad group, Quad group, Quad Q U A D, इसमें चार देश हैं, चार देश हैं। हमारा एक इंटरव्यू था, उसमें इंटरव्यू क्या, हमारा यूपी पीसीएस का इंटरव्यू था, उसमें हमसे पूछा गया था कि क्वाड देश के बारे में बताइए विस्तार पूर्वक, क्वाड देशों के बारे में। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। टाइम की हंड्रेड पर सर्वाधिक प्रभावशाली लोगों की सूची, टाइम मैगजीन की सर्वाधिक सौ सर्वाधिक प्रभावशाली लोगों की सूची जारी हुई है, जिसमें तीन भारतीयों की जगह दी गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी, ममता बनर्जी जी पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के CEO Adar Poonawalla, Serum Institute of India के सीईओ अदार पूनावाला को स्थान दिया गया है। चीन का होटन दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर, चीन का होटन दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर ब्रिटिश कंपनी हाउस प्रेस द्वारा जारी किया गया, तो उसमें चीन का होटन जो है दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर है। ठीक है, जहां दुनिया का सबसे अधिक प्रदूषित, प्रदूषित शहर चीन का होटन है, वहीं भारत का गाजियाबाद, गा-, भारत का गाजियाबाद सूची में दूसरे स्थान पर है, सूची में दूसरे स्थान पर है। बांग्लादेश का मानिकगंज दुनिया में सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में तीसरे स्थान पर है। और रिपोर्ट के अनुसार ऑस्ट्रेलिया का शहर जूडबरी सबसे स्वच्छ हवा वाले शहरों की सूची में पीएम 2.5 के स्तर के साथ शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। ऑस्ट्रेलिया का जूडबरी शीर्ष स्थान, सबसे खराब होटन, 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 और भारत का गाजियाबाद दूसरे नंबर पे है सबसे खराब। और भारत की बात किया जाए तो गाजियाबाद उत्तर प्रदेश का। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं।
एम्स्टर्डम में विश्व का पहला three printed steel bridge, Amsterdam Netherland की कैपिटल एम्स्टर्डम एम्स्टर्डम में पहला three printed steel bridge है जिसका नाम एम एक्स थ्री डी रखा गया है। क्विज में ये क्वेश्चन डाला गया है और लोग गलत मार रहे हैं, देखिएगा उसमें ऑप्शन अच्छे अच्छे दिए गए हैं। इस ब्रिज का नाम एम एक्स थ्री डी रखा गया है। एम एक्स थ्री डी पहला three D printed steel bridge है। आइसलैंड में हवा से कार्बन लेने वाले दुनिया के सबसे बड़े प्लांट की शुरुआत। आइसलैंड में हवा से कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालने के लिए डिजाइन किए गए दुनिया के सबसे बड़े संयंत्र का संयंत्र का संचालन शुरू हो गया है। इस संयंत्र का नाम है ओरका ओरका ओरका। इस संयंत्र का क्या नाम है? आइसलैंड में हवा से कार्बन लेने वाले दुनिया के सबसे बड़े प्लांट की शुरुआत की गई है। इस प्लांट का नाम है ओरका। ओरका जिसका अर्थ आइसलैंडिक शब्द में एनर्जी यानी ऊर्जा है, यह प्रतिवर्ष चार हज़ार टन कार्बन डाइऑक्साइड को सोख सकता है। ओके। फिलीपींस संशोधित गोल्डन राइस की व्यावसायिक मंजूरी देने वाला पहला देश। गोल्डन राइस, गोल्डन राइस में जो है विटामिन ए, बीटा कैरोटीन से भरपूर होने के कारण यह राइस बचपन के अंधेपन जैसे रोगों से बचाव के लिए उपयोगी होगा। फिलीपींस के गरीब समुदायों में के पाँच में से एक बच्चा विटामिन ए की कमी से ग्रसित है और वैश्विक स्तर पर 190 मिलियन बच्चे विटामिन ए की कमी से पीड़ित हैं। ठीक है, तो फिलीपींस जो है संशोधित गोल्डन राइस की व्यावसायिक मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश हुआ फिलीपींस। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान का हेडक्वार्टर है फिलीपींस की राजधानी मनीला में। फिलीपींस आनुवंशिक रूप से संशोधित गोल्डन राइस के व्यावसायिक उत्पादन को मंजूरी देने वाला विश्व का पहला देश बन गया है। फिलीपींस चावल अनुसंधान संस्थान के कृषि विभाग तथा अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान के सहयोग से यह किया गया है गोल्डन राइस का विकास। अफगानिस्तान में अंतरिम सरकार का गठन, इस क्वेश्चन को इसको रखना नहीं चाहिए था लेकिन रखा गया है क्योंकि जब पाकिस्तान में चुनाव हुआ था वहाँ के नए प्रधानमंत्री बने थे तो क्वेश्चन पूछ लिया गया था, तो इसको भी जान लीजिए, क्या पता एग्जाम से पेपर सेट कर रहे हैं और मूड घूम गया तो रख दिए। तो मुल्ला मोहम्मद हसन अंगूद अंखूद को अफगानिस्तान का प्रधानमंत्री बनाया गया। अंखूद को अफगानिस्तान का प्रधानमंत्री बनाया गया। मुल्ला बरादर मौला मौला मौलवी हन्नाफी को मुल्ला बरादर और मौलवी हन्नाफी को उप प्रधानमंत्री बनाया गया है। तालिबान के प्रमुख शेख हिबुद्दुल्लाह हिब्बुदल्लाह हिबुल्लाह हिब्दुल्लाह हिब्दुल्लाह अखुंदजादा सुप्रीम लीडर होंगे। शेख हिब्दुल्लाह अखुंदजादा सुप्रीम लीडर हैं। ओके, याद रखिएगा। श्रीलंका में खाद्य संकट के कारण आर्थिक आपातकाल की घोषणा, कहाँ पर आर्थिक आपात आपातकाल की घोषणा है? श्रीलंका में। श्रीलंका में आर्थिक आपातकाल की घोषणा की गई, क्यों? खाद्य संकट के कारण। आइन दुबई दुनिया का सबसे विशाल और सबसे ऊंचा ऑब्जर्वेशन हिल आइन दुबई, आइन दुबई लंदन आई से लगभग दोगुनी ऊंचाई पर आइन दुबई आगंतुकों को 250 मीटर की ऊंचाई तक ले जाएगा, जहां से वे दुबई के सुगम में सुरभ्य क्षितिज के सुंदर दृश्य का आनंद ले सकेंगे। ब्लू वाटर्स द्वीप पर स्थित है। ब्लू वाटर्स द्वीप पर यह ऑब्जर्वेशन व्हील स्थित है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। पुर्तगाली भाषा के देशों के समूह में भारत पर्यवेक्षक के रूप में शामिल हुआ है। पुर्तगाली भाषा के देशों के समूह में भारत पर्यवेक्षक के रूप में शामिल हुआ है। विदेश मंत्रालय के अनुसार भारत जुलाई 2021 में पुर्तगाली भाषा के देशों के समूह कम्युनिटी ऑफ पोर्टुगीज लैंग्वेज, क्या नाम है उसका? लूसो, लूसोफोन कॉमनवेल्थ। पुर्तगाली भाषा के देशों का समुदाय लूसोफोन, लूसोफोन कॉमनवेल्थ के नाम पे भी, नाम से भी दिया जाता है। यह चार महाद्वीपों में लूसोफोन राष्ट्रों का एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, संगठन और राजनीतिक संघ है, जहां पुर्तगाली एक आधिकारिक भाषा है और इसमें भारत को एक पर्यवेक्षक का दर्जा दिया गया है, पर्यवेक्षक के रूप में शामिल है। थाईलैंड में लगाया गया सबू, सभी समुद्री राष्ट्रीय उद्यानों में सन स्क्रीन पर प्रतिबंध, सन स्क्रीन पर प्रतिबंध कहाँ लगाया गया? थाईलैंड में, ठीक है। जो थाईलैंड में ऐसे रसायनों वाले सन स्क्रीन पर प्रतिबंध लगा दिया गया जो उसके समुद्री राष्ट्रीय उद्यानों से प्रवाल को नुकसान पहुँचा रहे हैं। प्रवाल मतलब कोरल, कोरल भित्ति, कोरल रीफ। पर्यटकों द्वारा धूप से सुरक्षा के लिए उपयोग किए जाने वाले लोशन धीमी गति से वृद्धि करने वाले प्रवाल को नुकसान पहुँचा रहे हैं, प्रवाल प्रजनन में बाधा डाल रहे हैं और प्रवाल विरंजन का कारण बन रहे हैं, कोरल ब्लीचिंग का कारण बन रहे हैं। इसी तरह के प्रतिबंध प्रवाल प्रशांत द्वीप, पलाऊ और अमेरिकी राज्य हवाई द्वारा भी लगाए गए हैं। ओके, याद रखिएगा, अभी थाईलैंड ने लगाया सर स्क्रीन पर प्रतिबंध। यहाँ पर है सुरक्षित शहर सूचकांक, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा सेफ सिटीज इंडेक्स 2021 जारी किया गया है। सूचकांक में जहाँ डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन को दुनिया का सबसे सुरक्षित शहर माना गया है, डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन को दुनिया का सबसे सुरक्षित शहर माना गया है, वहीं यंगून म्यांमार को अंतिम स्थान साठवें पर रखा गया है। और इस साठ में भारत के दो शहर हैं, दिल्ली अड़तालीसवें पर है, मुंबई पचासवें पर है। दिल्ली सबसे सुरक्षित कहा जा सकता है, अड़तालीसवें नंबर पर है और मुंबई पचासवें स्थान पर है। दुनिया का पहला कार्बन सीमा कर, कार्बन सीमा कर दुनिया का पहला तो यूरोपीय आयोग, यूरोपियन कमीशन ने कार्बन सीमा कर लगाया है, कार्बन सीमा कर लगाया है दुनिया का पहला, world first carbon border tax कौन लगाया है? यूरोपीय आयोग ने। दुनिया का पहला पाँच देशों का बायोस्फीयर रिजर्व, पाँच देशों का बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है। यूनेस्को द्वारा मुराद्रवा, मुराद्रवा डेन्यूब को दुनिया का पहला पाँच देश बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया था। यह रिजर्व मुराद्रवा और डेन्यूब नदियों के 700 किलोमीटर के क्षेत्र के साथ ही ऑस्ट्रिया, स्लोवेनिया, क्रोएशिया, हंगरी और सर्बिया में फैला हुआ है। याद रखिएगा इन देशों के नाम, ऑस्ट्रिया, स्लोवेनिया, क्रोएशिया, हंगरी और सर्बिया। ऑस्ट्रिया, स्लोवेनिया, क्रोएशिया, हंगरी और सर्बिया में फैला हुआ है। रिजर्व का कुल क्षेत्रफल एक मिलियन हेक्टेयर है, जिसे तथाकथित रूप में यूरोप का अमेजन, अमेजॉन ऑफ यूरोप भी कहते हैं। चलिए, नाटो की इकतीसवीं औपचारिक शिखर बैठक हुई है। नाटो, नाटो क्या है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, इसकी औपचारिक इकतीसवीं बैठक हुई है। कहाँ पर? बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में। आप लोग कमेंट करिएगा नाटो का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। और इसमें नाटो 2030 एजेंडा वो किया गया है। सम्मेलन में चर्चा के विषय में भू रणनीतिक वातावरण, उभरती प्रौद्योगिकी, सामूहिक रक्षा, जलवायु परिवर्तन, सुरक्षा को बदलने में नाटो की भूमिका जैसे मुद्दे शामिल थे। कुछ यहाँ पर मुद्दे दिए गए हैं। और नाटो में वर्तमान समय में तीस देश हैं। आखिरी देश जो नाटो में शामिल हुआ है नॉर्थ मैसेडोनिया, उत्तरी मैसेडोनिया, जो 2020 में नाटो में शामिल हुआ है।
इफ्को ने बनाया विश्व का पहला नैनो तरल urea. IFFCO IFFCO IFFCO, Indian farmers fertiliser cooperative limited ने विश्व का पहला नैनो तरल यूरिया बनाया है, बना, बनाया है। दावा है कि आधा लीटर नैनो यूरिया की एक बोरी, आधा लीटर नैनो यूरिया एक बोरी यूरिया के बराबर काम करेगा। इसके प्रयोग से पैदावार औसतन आठ प्रतिशत बढ़ेगी और लागत में कमी आएगी। ठीक है, पहले एक बोरी लेके जाते थे, एक बोरी, अब उसको पाँच सौ पाँच सौ एम एल आधा लीटर में काम हो जाएगा। लागत भी बढ़ेगी, पैदावार भी बढ़ेगी और लागत भी कम आएगी और ले जाने में भी आसानी होगी। ठीक है, आधा लीटर तरल यूरिया यूरिया की बोतल की कीमत दो सौ चालीस रुपये रखी गई। यह सामान्य यूरिया के एक बैग से दस प्रतिशत सस्ती है। और इसी यूरिया को कहाँ पर भेजा गया है अभी? श्रीलंका में। श्रीलंका देश में हमने पीछे कहा था, श्रीलंका में इसको एक्सपोर्ट किया गया है। ठीक है, उत्तर प्रदेश में उर्वरक की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में आंवला एवं फूलपुर, आंवला बरेली में है, फूलपुर प्रयागराज में है। उर्वरक के केंद्र हैं जहाँ पर उर्वरक का उत्पादन किया जाता है, इसका उत्पादन यहाँ पर शुरू किया जाएगा। ओके, और इसको बनाया कौन है? संस्था के वैज्ञानिकों और इंजीनियरों ने नैनो यूरिया के स्वदेशी तकनीकी के जरिए कलोल स्थित शांता संपातिक तकनीक के माध्यम से नैनो जैव प्रौद्योगिकी अनुसंधान केंद्र में तैयार किया। इसे पौधों के पोषण के लिए प्रभावी पाया गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है एल सल्वाडोर बिटकॉइन को लीगल टेंडर टेंडर का दर्जा देने वाला दुनिया का पहला देश El Salvador, El Salvador, El Salvador, Salvador bitcoin को लीगल टेंडर का दर्जा देने वाला दुनिया का पहला देश हो गया। नीति आयोग द्वारा इनोवेशन फॉर यू नामक डीजी बुक लॉन्च की। किसने? नीति आयोग ने। नीति आयोग के अटल इनोवेशन मिशन ने 31 अक्टूबर 2021 को इनोवेशन फॉर यू नाम से एक डीजी बुक लॉन्च की है। इस डीजी बुक में फोकस क्षेत्र हेल्थ केयर है, हेल्थ केयर है, हेल्थ केयर है, स्वास्थ्य क्षेत्र है। याद रखिए नीति आयोग ने। आगे आरबीआई की दो नई योजनाओं की शुरुआत बहुत ही महत्वपूर्ण है। योजनाएं देंगी तो लोग आरबीआई नहीं मारेंगे, लेकिन आरबीआई की दो योजनाएं कौन कौन सी योजना है? कौन कौन सी? खुदरा प्रत्यक्ष योजना, खुदरा प्रत्यक्ष योजना से, इस योजना से छोटे निवेशकों को भी सरकारी बांड में निवेश करने का अवसर मिलेगा और वे निश्चित लाभ कमा सकेंगे। और दूसरा है एकीकृत लोकपाल योजना या एक देश एक लोकपाल योजना कह सकते हैं। इससे बैंकों के उपभोक्ता अपनी शिकायत एक ही पोर्टल, एक ही मेल और एक ही पते पर कर सकेंगे। इससे उन्हें बार-बार की परेशानी नहीं झेलनी पड़ेगी। खुदरा प्रत्यक्ष निवेश योजना के से मध्यम वर्ग, कर्मचारी, छोटे व्यापारी, वरिष्ठ नागरिक अपनी छोटी बचत को सीधे और सुरक्षित तरीके से सरकारी बॉन्ड में लगा सकेंगे और इसमें गारंटी समाधान का प्रावधान है, जिससे छोटे निवेशकों को सुरक्षा का भरोसा दिया जा सकेगा। एकीकृत लोकपाल योजना या एक देश एक लोकपाल के अंतर्गत यदि बैंक एनबीएफसी 30 दिन में ग्राहकों की शिकायतों का समाधान नहीं करते हैं तो रिजर्व बैंक द्वारा विनियमित संस्थाओं द्वारा दी जाने वाली सेवाओं में कमी से संबंधित ग्राहकों की शिकायतों का निःशुल्क समाधान किया जाएगा। याद रखिएगा, एक देश एक लोकपाल या एकीकृत लोकपाल योजना, खुदरा प्रत्यक्ष योजना reserve bank of India RBI से संबंधित है। तो आप लोग बताएंगे किस आयोग की, किस आयोग के रिकमेंडेशन के बाद रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी। और आरबीआई के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? आरबीआई की स्थापना किस आयोग की, किस आयोग की सिफारिश पर आरबीआई की स्थापना की गई थी और आरबीआई के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? आप लोग ज़रूर कमेंट किएगा। आजकल कमेंट बहुत कम लोगों के आ रहे हैं, चार से पाँच लोग कमेंट कर रहे हैं, बाकी लोग बस देख के निकल जा रहे हैं, सर्च नहीं कर रहे हैं। एक आध क्वेश्चन अगर फंस जाएगा तो बाद में वही सोचेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ आपका लगभग करंट अफेयर 95% करंट अफेयर आपका कंप्लीट हो गया है। आपको कुछ कमी, कुछ करंट बचा है, जैसे साइंस से रिलेटेड जो बचा है उसको आपका कवर किया जाएगा क्विज में, क्विज में कवर किया जाएगा। क्विज को जरूर देखिए, ज़रूर पार्टिसिपेट करिए। Saurabh official Priyanshu Dubey official Telegram channel पर वहाँ पर पार्टिसिपेट करिए। और साइंस के अलावा कुछ जो क्या कहते हैं एक्सरसाइज वगैरह हुई हैं उसका भी वहाँ पर क्विज दिया जाएगा या फिर एक्सरसाइज का फ़ोटो वगैरह दे दिया जाएगा आपको। बाकी केंद्रीय बजट की बात करें तो केंद्रीय बजट से कुछ योजनाएँ थी, जैसे पीएम मित्र योजना, पीएम मित्र योजना, इन सबको प्रियांशु सर ने बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाया है। प्रियांशु सर ने डिजिटल बोर्ड पर प्रियांशु सर ने पढ़ाया था, उसको आप लोग देखे ही होंगे, तो उसको फिर से एक बार देख लीजिएगा। लेकिन लेक्चर उनका थोड़ा वन आवर का शायद है, उसको देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। और बचता है आपका, आपका बचता है टोक्यो ओलंपिक, टोक्यो ओलंपिक बचा हुआ है और आपका बचा हुआ है एक चीज़ और बचा है टोक्यो ओलंपिक बाद नोबेल प्राइज़ बचा हुआ है, Nobel prize, Tokyo Olympic plus Nobel prize, इसको देखा जाएगा तो कंप्लीट कर दिया जाएगा, या फिर आपको क्विज में इस, इससे रिलेटेड क्वेश्चन दिए जाएंगे, क्विज में क्वेश्चन दिए जाएंगे, आप लोग ज़रूर पार्टिसिपेट करिए। और साथ ही साथ आपको एक लेक्चर और दिया जाएगा जिसमें टॉप हंड्रेड करंट अफेयर, शायद कल दे दिया जाए, टॉप हंड्रेड जो करंट अफेयर हैं, जो करंट अफेयर के टॉपिक हैं उनको दिया जाएगा। जो टॉप हंड्रेड टॉपिक होंगे उनका दिया जाएगा। हो सकता है वो एक घंटे का लेक्चर हो, लेकिन अगर आपने अभी तक लेक्चर सभी नहीं देखे तो उसको आप लोग देख लीजिए, ठीक है। तो आज का लेक्चर इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।